मीनू चिड़िया और कालू कौवे के घर पास पास ही थे। कालू कौवा हर समय मीनू चिड़िया को उल्लू बनाने के चक्कर में रहता और मासूम चिड़िया भी ऐसी थी कि हर बार कौवे के चक्कर में आ ही जाती। फिर एक दिन तोता मीनू चिड़िया के पास आता है और कहता है, मीनू, मैं गया था कल दूसरे जंगल में, मैं वापस आ रहा था कि मुझे तुम्हारी बहन मिली। मीनू, तुम्हारी बहन बहुत ज्यादा बीमार है। वो कह रही थी कि मेरी बहन मीनू से कहना कि एक बार मुझे आकर मिल जाए। और फिर तोता वहाँ से चला जाता है। अब मैं क्या करूं? जूजू भी अभी बहुत छोटा है और सफर भी बहुत ज्यादा है। जूजू तो इतना ज्यादा उड़ नहीं सकेगा। मैं किसे जूजू के पास छोड़कर जाऊं? मैं ऐसा करती हूँ कि कालू कौवे को जूजू के पास छोड़ जाती हूँ। शाम को तो वापस आ ही जाना है मुझे। और फिर मीनू चिड़िया कालू कौवे की तरफ चली जाती है।
अरे चिड़िया, कहाँ जा रही हो आज मुंह अंधेरे ही?
कालू भैया, मैं तुम्हारी तरफ ही आई थी। मेरी बहन बहुत बीमार है, मुझे उसकी खबर लेने जाना है और जूजू अभी बहुत छोटा है, वो ज्यादा उड़ नहीं सकता। आप ऐसा करें कि मेरे घर आ जाएं। आप शाम तक जूजू के पास रहें, मैं शाम तक वापस लौट आऊंगी।
मीनू, ये तो कोई बड़ा काम नहीं है, मैं रह लेता हूँ शाम तक तुम्हारे घर में और तुम बेफिक्र होकर अपनी बहन की खबर ले आओ।
और वो कौवा चिड़िया के साथ उसके घर चला जाता है। जूजू बेटा, अंकल कौवे को तंग ना करना, मैं शाम तक लौट आऊंगी। मम्मा, मुझे भी आपके साथ जाना है। नहीं जूजू, मेरे बेटे तुम ज्यादा उड़ नहीं सकते, मैं जल्दी ही लौट आऊंगी, आप घर में ही रहो। और फिर चिड़िया वहां से चली जाती है।
वाह चिड़िया, ऐसी ड्यूटी तो रोज ही लगा दिया करो मेरी, भोजन और वो भी इतना ज्यादा।
और फिर कौवा चिड़िया का सारा भोजन खा लेता है और सो जाता है। कौवा तो ऐसे सोया था कि जैसे सदियों से सोया ही ना हो।
मुझे प्यास लगी है अंकल कौवे, मुझे पानी ला दो।
चुप करके बैठ जाओ, क्यों नींद खराब कर रहे हो मेरी? अगर आप बोले तो एक लगाऊंगा।
और फिर जूजू सहम कर बैठ जाता है और कालू कौवा फिर से सो जाता है। ऐसे ही शाम हो जाती है और मीनू चिड़िया भी वापस आ जाती है।
मम्मा, मम्मा, मुझे बहुत प्यास लगी है। कौवे अंकल से पानी मांगा तो मुझे डांटने लगे कौवा अंकल।
कालू कौवा तो खराटे ले रहा था।
कालू, ओए कालू, मैं आपको घर इसलिए नहीं छोड़कर गई थी कि सारा मेरा भोजन खाकर सो जाओ। मैंने तो सोचा था कि तुम मेरे पड़ोसी हो, तुम जूजू का अच्छे से ख्याल रखोगे, लेकिन मेरा बच्चा प्यास से रो रहा है और तुम उसे पानी तक ना दे सके।
चिड़िया, तुम्हें तो पता है भोजन खाकर मुझे नींद बहुत ज्यादा आती है, बस आंख लग गई थी।
चलो जो हुआ अच्छा हुआ, अब आप जाएं। और फिर कालू कौवा वहां से चला जाता है। मैंने भी ऐसे ही गलती की जो छोड़ गई इसे जूजू के पास, इससे तो बेहतर था कि जूजू अकेला ही रह लेता। और फिर वो माँ बेटा बातें करने लगते हैं। दूसरी तरफ कालू कौवे को तो अपने घोंसले में चैन नहीं आ रहा था, क्योंकि उसका घोंसला तो कांटों का बना था और टूटा फूटा था।
जैसी नींद आज चिड़िया के घर आई, ऐसी नींद तो कभी आज तक नहीं आई मुझे। कितना नरम नरम है ChidiyakaGhosla, मजा आ गया सोने में। जो भी हो, मुझे उस चिड़िया से उसका घर छीनना होगा। अब तो फिर ही मुझे नींद आएगी सुकून से।
और फिर ऐसे कौवा सारी रात जाग कर गुजारता है और फिर सुबह हो जाती है।
अब मुझे क्या करना होगा? मैं कैसे छीनूं चिड़िया से उसका घर? मैं ऐसा करता हूँ, अपने मामा जी के पास जाता हूँ, वो ही कोई उपाय बताएगा मुझे।
और फिर कौवा अपने मामा जी की तरफ चला जाता है। जल्द ही कालू कौवा अपने मामा जी के पास पहुंच जाता है।
आओ भी कालू, कैसे आना हुआ आज? मामा जी, मेरे पास में एक चिड़िया रहती है, उसका घर बहुत नरम नरम है। बस मुझे किसी तरीके से उस चिड़िया का घर छीनना है। आप कोई उपाय बताओ जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। हम्म, तो ये बात है। तुम ऐसे करो, किसी तरीके से चिड़िया को इस बात पर मनाओ कि वो दो तीन दिन तुम्हें उसके घर में रहने दे और फिर ऐसे हम कब्जा कर लेंगे उसके घर पर। वाह मामा जी, ये बात ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ कि चिड़िया से कहता हूँ कि मेरा मामा जी आ रहा है, इसलिए वो दो रातें हमें अपने घर में रहने दे। तुम ऐसे ही कहो चिड़िया से, और मैं भी शाम को आ जाऊंगा, मुझे भी आज कोई काम नहीं है।
और फिर कालू कौवा वहां से चला जाता है। वो सीधा मीनू चिड़िया के घर जाता है।
मीनू, मीनू चिड़िया, जरा दरवाजा खोलना, मैं कालू कौवा हूँ।
ये कालू फिर से कोई शैतानी ही करेगा, मैं इसे टाल देती हूँ। कालू, जूजू सो रहा है, आप जाएं यहाँ से, थोड़ी देर बाद आना, जूजू अभी अभी सोया है। लेकिन कौवा भी बहुत शातिर था, वो बोलता है,
मीनू, मेरी इज्जत का मसला है, बस एक बार मेरी बात सुन लो।
और फिर चिड़िया दरवाजा खोल देती है। क्या बात है कालू, क्या हुआ आपकी इज्जत को?
मीनू, मेरा मामा जी आ रहा है आज शाम को और मेरा घर सारा टूटा हुआ है, बस अब मेरी इज्जत तुम्हारे हाथों में ही है।
कालू, मेरे हाथ में कैसे है तुम्हारी इज्जत? तुम्हारा घर मैंने थोड़ी तोड़ा है, कोई काम तो करते नहीं हो तुम।
मेरी बात तो सुन लो मीनू चिड़िया, बस दो रातें, दो रातें ही रहेगा मेरा मामा जी। आप मुझे और मेरे मामा जी को अपने घर में रख लें, ये बड़ा एहसान होगा आपका मुझ पर।
अच्छा अच्छा, अब ज्यादा मासूम ना बनो, ठीक है ले आना अपने मामा जी को, लेकिन बस दो रातें ही रखूंगी मैं, ऐसा ना हो कि तुम पक्के ही हो जाओ।
नहीं नहीं मीनू, मेरा मामा जी बस दो दिन ही रहेगा।
और फिर कालू कौवा वहां से चला जाता है।
चिड़िया, कर लो जितनी बातें करनी है, तुम्हारा नरम नरम घोंसला तो मैं छीन कर ही रहूंगा।
और फिर कालू का मामा जी भी आ जाता है।
क्यों कालू, कहाँ तक पहुंची तुम्हारी गेम? मामा जी, चिड़िया मान गई है। अच्छा, बस अगला काम तो मुझ पर छोड़ दो।
और फिर रात को कालू कौवा अपने मामा जी को लेकर मीनू चिड़िया के घर आ जाता है।
मीनू, मामा जी आए हैं मेरे और तुमसे मिलना चाहते हैं, दरवाजा खोलो।
आए आए मामा जी, आ जाएं।
घर तो बहुत सुंदर है चिड़िया तुम्हारा, और घोंसला कितना नरम नरम है।
जी मामा जी, आप इसे अपना ही घर समझें।
वो तो मैं समझ रहा हूँ, इसलिए तो तुम्हारी तरफ चला आया। इस नकम्मे का घर तो सारा टूटा हुआ है।
आप इधर ही रहे मामा जी, आप यहाँ सो जाएं।
चिड़िया, मैं भी इधर मामा जी के पास ही सो जाता हूँ। बहुत समय बाद मिला हूँ मामा जी से, बहुत सारी बातें भी करनी है मुझे अपने मामा जी से।
और वो सब बातें करते करते सो जाते हैं। अगली सुबह कालू कौवा मीनू चिड़िया से कहता है,
मीनू, दाना लेने कहाँ जाती हो?
कालू, इस जंगल में तो दाना मिलता नहीं, बहुत दूर जाना पड़ता है मुझे।
मीनू, तुम पहाड़ों की तरफ चले जाओ, वहाँ मैंने कल देखा था ढेर सारे दहान के पौधे हैं, और वैसे भी इतनी दूर जूजू को साथ लेकर कैसे जाओगी तुम?
लेकिन कौवे, आपने नहीं जाना भोजन लेने?
अभी मामा जी सोए हुए हैं, उठेंगे तो हम चले जाएंगे।
अच्छा, हम फिर चलते हैं, और हाँ, दरवाजा बंद कर जाना जाते हुए मेरे घर का।
और फिर चिड़िया वहां से चली जाती है।
दरवाजा तो बंद होगा ऐसे कि अब खुलेगा नहीं।
और फिर वो दोनों हंसते हैं।
मामा जी, खाओ खाओ ये चने के दाने, चिड़िया ने जमा करके रखे हैं बारिशों के लिए। कालू, हमसे तो रोज के भोजन का बंदोबस्त नहीं होता, लेकिन ये चिड़िया पता नहीं कैसे जमा कर लेती है भोजन बारिशों के लिए। मामा जी, आम खाओ आम, हमें पेड़ों से क्या।
और फिर वो दोनों हंसने लग जाते हैं। शाम होने से पहले ही चिड़िया वापस लौट आती है। आसमान पर भी गहरे बादल छा चुके थे। चिड़िया के घर का दरवाजा अंदर से बंद था। चिड़िया कौवे को आवाज देती है, कालू, कालू जल्दी दरवाजा खोलो, बादल बहुत ज्यादा आए हुए हैं, मुझे अपने घर की छत को देखना है, ऐसा ना हो कि बारिश आ जाए और मेरे घर की छत टपकने लगे।
मीनू चिड़िया, बात यह है कि मामा जी सोए हुए हैं, मैं उन्हें बेआराम नहीं कर सकता, तुम ऐसे करो आज रात बाहर ही गुजार लो।
शर्म करो कालू, मेरा बच्चा है मेरे साथ छोटा सा, और ये घर कौन सा तुम्हारा है जो मैं रात बाहर गुजारूं? तुम जल्दी से दरवाजा खोलो। लेकिन कौवा दरवाजा नहीं खोलता। कालू कौवे, तुम्हें इसकी सजा जरूर मिलेगी, तुमने मेरे साथ धोखा किया और मेरा घर छीन लिया।
इसका मतलब तुम मान गई ये बात कि ये घर मैंने छीन लिया है तुमसे, तो जाओ फिर, इधर क्या कर रही हो?
और फिर चिड़िया रोती हुई थोड़ा दूर एक पेड़ पर बैठ जाती है। चिड़िया को बैठे अभी कुछ ही देर हुई थी कि तेज बारिश शुरू हो जाती है और साथ में तूफान भी बहुत ज्यादा था। तूफान इतना ज्यादा था कि चिड़िया का घर पल भर में ही टूटकर नीचे गिर जाता है और साथ ही वो पेड़ भी घर के ऊपर ही गिर जाता है। कालू कौवा और उसका मामा जी पेड़ के नीचे ही दब जाते हैं और जालिम अपने अंजाम को पहुंच जाते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, कभी किसी के साथ बुरा ना करो, क्योंकि कभी-कभी जो गड्ढा हम दूसरों के लिए खोदते हैं खुद भी उस गड्ढे में गिर सकते हैं।